प्रिया वापत차ched अपने खर सलः करें तो हम है वाट्स उपस्पर इप्रिबंन तो स्वागत आपका रोमान से इतम में काफी लोगों ने मुझसे सवाल करें पुझाता कि क्या Pokemon Go में आर्सिस आएगा क्या Pokemon Go आर्सिस को लेके Сक्षाव इवेंट करने वाला है या हमें आरशियस इवेंट या स्पैशल पोकेमों के तुरू हम लोगो आज सिस मिलेगा तो मैं आज आज आप लोग को इसी चीज़ों के उपर आप लोगो एक डीटेल वीडियो देने वाला हूँ तो अगर आप लोग वीडियो पे न्यू हो तो वीडियो को ज़रा लाइक कर दो और चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर दो क्योंकि मैं आपने चैनल पर ऐसी वीडियो समेशा लाते रहता हूँ तो बीना टाइम वियस करें चलते हैं आपने सीधा इंट्रो के तरफ तो दोस्तो काफी लोगों ने मुझसे एक कमेंट सक्षन में एक ही जिस पुची दी इस जिस यूँ वीडियो फेक क्योंकि जो मैंने आर्शियस की मैंने वीडियो धाली दी कि मेरे बास आर्शियस है और मैं आर्शियस को ट्रेड करने वाला हूँ तो मैं आप लोगो एक बात बता दू कि अगर आप लोग ने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो जाके जरूर देख लो कि क्या किसी के पास आर्शियस हो सकता है या क्या कोई आर्शियस को थर्ड पार्टी एप्लिकेशन के थुरू आर्शियस को ला सकता है या फिर कोई Mew या कोई भी Mythical Pokemon है उसको हम लोग एक से ज़ादा रख सकते है क्योंकि मैंने पास मेरे वीडियो में प्लेलिस्ट में ऐसी काफी वीडियो है जहाँ पे आप लोगो देखने को मिलेगा कि मेरे पास 12 से 13 Mew है और मैंने उसको ट्रेड कर चुका हूँ तो मैं आप लोगो एक बात बता दू कि येस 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 आप लोग बोर रहे हो कि क्या येस तो मैं आप लोगो एक बात बता दू कि येस आप 3rd party प्ले पेड एप्लिकेशन होते है जो मैं अभी आपको उसका नाम रिपैल नहीं करना चाता हूँ बिगोज PG Sharp में ऐसे कोई features नहीं है कि आप mythical को अपने मन से trade कर सकते हो PG Sharp में या normal Pokemon Go में ऐसा कोई भी rule नहीं है कि आप एक mythical Pokemon को आप trade कर सकते हो तो मैं आप लोग एक बात बता दू कि mythical Pokemon में आप कोई भी Pokemon को trade नहीं कर सकते हो और दूसरी बात जहां तक की बात Mew की है वो वाले वीडियो की अगर आप लोग ने देखी होईगी नहीं देखी है तो description में उसका link डाल दूगा और i button में भी उसका link डाल दूगा और वो ये है के Mew आप एक से ज़्यादा create कर सकते हो जो Pokemon आप खुद से create कर रहे हो चाहे वो आप अपना face का IQ वाँपे logo डाल दो बढ़ आप उसको create कर रहे हो तो वो totally customizable होता है और दूसरी बात अगर for example मेरे पास जो third party application है मेरे पास अगर Mew है मेरे पास अगर RCS है वो mythical है इसलिए क्योंकि उसको मैंने बनाया Pokemon Go ने अभी तक नहीं बनाया और जो event के दुरू मैंने जो Mew जीता हूँ वो Mew वो transfer नहीं हो सकता क्योंकि वो officially Pokemon Go की दरफ से वो mythical declare हो चुका है और बागी के जो Mew मैंने अपने third party application के दुरू customize करके जो मैंने बनाया हूँ वो मैं trade कर सकता हूँ बट जब मैं वो trade करूँगा तो सामने वाले के पास वो अगर software नहीं है वो third party application नहीं है तो वो उसको Mew कुछ भी नहीं बताएगा इन शॉर्ट वो उसके पास जाके कोई और ही Pokemon आ जाएगा अब ये कैसे होता trick ये इसके पीछे reason क्या है ये तो मुझे नहीं बता बट इतना है कि आप अगर बहुत जादा pay करते हो वो third party application के तुरू system को root करते हो तो definitely आप कोई भी Pokemon अपने मन से create कर सकते हो अगर आप लोग चाहते हो कि मैं वो create करके आप लोग को दिखा हो तो definitely comment में yes कर दो no वो अगर आपको करना तो मैं no कर दूँगा नहीं करूँगा अगर आप चाहते हो कि मैं उसके पर yes करूँ वीडियो बनाओ तो आप comment में yes जरूर लिख देना और एक और एक बात RCS से related मैं आप लोग एक बात बताना चाहते हो कि Pokemon Go की तरफ से officially कोई भी RCS Pokemon में आएगा ऐसा कोई news नहीं है और दूसरी बात आप लोग को बहुत सारी लोग ने पुछे थे कि यार बहुत सारी लोग ने मुझे से comment में भी पुछे थे कि यार लोडिंग स्क्रीन में RCS हम लोग को देखने को मिल रहा है तो मैं आप लोग के एक बात बता दू कि ये ऐसा कुछ भी नहीं है अगर आप बहुत infinite zoom भी कर लोग है न तो वो पत्तर का shape है अब ये RCS की body पत्तर के जैसी है rock की तरह है तो अपने को शायद ऐसा assume हो रहा होगा कि शायद वो RCS है बट नहीं RCS वहाँ पे नहीं है और मैं आप लोग को लिखके देता हूँ कि RCS Pokemon Go में मेरे ख्याल से ये साल तो बिल्कुल नहीं आने वाला है because RCS is the god of Pokemon अगर हर जन के पास अगर RCS होगा तो it is not valid Pokemon Go ऐसा कभी नहीं करेगा बट it is Pokemon Go वो चाहे तो RCS को डाल दे क्योंकि अभी हम लोग ने Mega Manatric की rate देख ली जब हम लोग उस सड़ेरे Pokemon के अगर हम लोग rate देख सकते हैं तो definitely शायद RCS को भी Pokemon Go ला सके तो अगर आप लोग को होप अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रू करते हैं क्योंकि आपके डाउट की वाज़े से मुझे काफी आसानी होती है वीडियो बनाने में और मुझे content definitely मिलता है Till then मिलते हैं अपने next वीडियो में Bye Bye Take Care Have a nice day Play Pokemon Go Play at home Be safe Wear mask Jai Hind Come on